आज मैं आप लोगों को चटपटा चिकन बनाने का बिल्कुल अलग तरीका बताऊँगी। तो इस तरह से अगर आप चिकन बनाओगे ना, बहुत ही टेस्टी और जूसी चिकन बनकर तैयार होगा। इसको बनाने के लिए ना आपको ज़्यादा मसाला का ज़रूरत पड़ेगी। चलिए कैसे बनाते देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक किलो चिकन ले लिया है और चिकन को मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। चिकन का पीसेस को मैंने छोटा या बड़ा करके दोनों साइज़ में ही मैंने काट कर लिया है। अभी यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया। चिकन को आप छोटा साइज़ में ही करें ताकि हमारा चिकन जो है ना 20 से 25 मिनट के अंदर बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ पर अभी मैरिनेट करने के लिए हम मसाला डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल दिया और एक टेबल स्पून भर के मैंने धनिया पाउडर डाल दिया और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर एक टेबल स्पून भर के लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। और इसके बाद मैंने एक चुटकी भर गरम मसाला और एक चुटकी भर यहाँ पर भुना हुआ ज़ीरा पाउडर देखिए डाल दिया सब कुछ। अभी डालूँगी यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, क्योंकि हम यहाँ पर आगे नमक डालेंगे, इसीलिए नमक का क्वांटिटी अब थोड़ा कम ही डालिए। बस देखिए सब कुछ डाल दिया। अभी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चिकन को हमें मिक्स कर लिया। अभी पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट में रखूँगी ताकि हमारा चिकन जो है ना, चिकन के अंदर अच्छे से मसाला घुस जाए। देखिए पंद्रह मिनट मैंने इसी तरह से ढक के रखूँगी। और इसके बाद हमें एक कढ़ाई लेना है। कढ़ाई के अंदर हमें तेल ऐड करना है। कम से कम यहाँ पे तीन से चार बड़ी चम्मच तेल ऐड करना है। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा ना, चिकन को हम इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। सभी चिकन को मैंने यहाँ पर एक साथ ही डाल दिया। अभी गैस का फ्लेम हाई करके चिकन को हम 10 मिनट के लिए ढक्कन लगा के पकाएँगे। अगर आप चिकन को लो फ्लेम पे पकाओगे तो ना चिकन में से पानी निकल जाएगा और चिकन फ्राई भी नहीं होगा। देखिए 10 मिनट पर बाद मैंने यहाँ पर ढक्कन हटाया। फिर से हम हल्का सा इसी तरह से मिक्स कर लेते हैं करके फिर से हम ढक्कन लगा के 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे फ्राई करूँगी। 10 मिनट चिकन को हमने हाई फ्लेम पे पकाया। चिकन का जो मशर है वो ख़त्म हो गया है और चिकन हल्का हल्का फ्राई भी हो गया है। चलिए अभी चिकन को निकाल देते हैं। फ्राई किया हुआ चिकन को हमें रख देते हैं साइड में। उसी ऑयल में हम डालेंगे यहाँ पे बड़ी साइज़ का दो प्याज को इसी तरह से स्लाइसेस करके मैंने काट कर लिया है, ऐड कर देते हैं और अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने डालूँगी दो हरी मिर्च। बस देखिए यहाँ पर सिर्फ दो ही मैंने हरी मिर्च ऐड किया है और थोड़ा सा ज़ीरा डालने के बाद फिर से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज को थोड़ा सा ही हमें फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई करने का ज़रूरत नहीं है। बाद में जब हम चिकन डालेंगे ना तब हम फ्राई करूँगी। प्याज को हमें एक मिनट हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। प्याज का जो कच्चापन है ना वो चले जाए। देखिए ये हल्का सा फ्राई हो गया है। अभी ऐड करूँगी हमारी चिकन फ्राई किया हुआ। सारे चिकन को मैंने ऐड कर लिया है। अभी एकदम अच्छा बढ़िया से मिक्स कर लेना है।
अभी गैस का फ्लेम कम कर देना है। अभी यहाँ पर एक बड़ी चम्मच सोया सॉस ऐड करना है, डार्क सोया सॉस। अगर आपके पास नहीं है तो स्किप करें, है तो ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। आप ऐड कर देते हैं चिकन के अंदर थोड़ा सा कसूरी मेथी हाथ की मदद से इसी तरह से हम क्रश करके डालेंगे ताकि अच्छे से फ्लेवर निकल जाए। तो इस चिकन को ना हम चिकन के अंदर हम एकदम भी पानी यूज़ नहीं कर रहे, गैस का फ्लेम मीडियम रख के हम चिकन को फ्राई करेंगे ताकि वो अच्छे से पक जाए। और प्याज का जो मशर है ना, वो इस मशर से हमारा चिकन अच्छे से पक जाएगा। इस चिकन को हम 10 से 15 मिनट गैस का फ्लेम एकदम लो रख के पकाएंगे ताकि वो अच्छे से पक जाए। और गैस का फ्लेम अगर हाई रख के आप पकाओगे एकदम जल जाएगा। और बीच बीच में इसी तरह से हम मिक्स करके देना है। ये अगर लो फ्लेम पे पकाओगे ना, हमारी चिकन अंदर से पक जाएगा और एकदम जूसी चिकन बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए इसका कलर भी कितना अच्छे से चेंज हो गया है सोया सॉस डालने की वजह से। और सोया सॉस हो तो ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। तो चलिए लास्ट में ढक्कन हटा देती है। तो यहाँ पर मैंने नमक नहीं डाला, नमक का ज़रूरत नहीं पड़ा। सोया सॉस में काफ़ी ज़्यादा नमक रहता है इसीलिए मैंने नमक नहीं डाला। और लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला डाल के एकदम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आपको देखने में पता चल रहा है ये चिकन कितना सॉफ्ट और जूसी बनकर तैयार हुआ है। चलते हैं अभी सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स इस चिकन को आप गर्मा गर्म सर्व करें, बहुत ही अच्छा लगेगा ये चावल के साथ या रोटी के साथ। तो वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। आज के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।